एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन करते हैं हम आपके अपने परिवार Accountingguru में। तो बेटे क्या हाल चाल है आप लोगों के? और आज हम लोग CA Foundation Account Indian Partnership Act 1932 unit 1 को हम लोग क्या करने जा रहे हैं, इसका प्रैक्टिकल क्वेश्चन सारा का सारा हम लगाने लगवाने जा रहे हैं, चाहे वो आपका इलस्ट्रेशन से रिलेटेड हो, चाहे वो आपके प्रैक्टिकल क्वेश्चन से रिलेटेड हो, क्योंकि सारा का सारा जो एडजस्टमेंट है, चाहे वो आपके how to calculate interest on capital हो या इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग हो या सैलरी हो या यहाँ तक कि पार्टनर कैपिटल अकाउंट, चाहे वो आप फिक्स मेथड से पढ़ो या चाहे आप फ्लैक्चुएटिंग मेथड से, वो सारा का सारा हम लोग अपने प्रीवियस लेक्चर में कंप्लीट कर चुके हैं। तो आप अगर आपने नहीं पढ़ा है तो आप परेशान होने की आपको दिक्कत नहीं है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, डिस्क्रिप्शन को क्लिक करिए, वहाँ पे प्लेलिस्ट है, प्लेलिस्ट को आप क्लिक करके फिर आप अपना वहाँ से सीक्वेंस से देख सकते हैं। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं हम, और स्टार्ट करेंगे आपके इलस्ट्रेशन नंबर 6 से। आपके पास किताब है, वो किताब आप ओपन कर लीजिए, बाकी मैं मेन चीज़ें यहाँ पे आपके स्क्रीन पे लिख दूंगा, ठीक है। तो, अ, इलस्ट्रेशन नंबर 6 क्या कहता है, देखिए, अ, क्वेश्चन कहता है कि राम और रहीम, मैं पेज नंबर आपको बता देता हूँ भाई, पेज नंबर है हमारा eight point, uh, eight point one six, ठीक है। क्वेश्चन क्या कहता है आपका 8.16। क्वेश्चन कहता है कि राम और रहीम दो पार्टनर हैं, राम और रहीम आपके दो पार्टनर हैं, इन्होंने कैपिटल, कितना कैपिटल लगाया, एक ने 50,000 कैपिटल लगाया और दूसरे ने आपका 30,000 रुपये का कैपिटल लगाया। 1 जनवरी को इन्होंने अपना Business स्टार्ट किया है, 1 जनवरी 2019 को इन्होंने अपना Business स्टार्ट किया है। Ram is entitled to receive a salary, माफ़ करिएगा Rahim, Rahim is entitled to receive a salary of five four hundred per month. तो रहीम के पास एक राइट है कि वो 400 रुपये का सैलरी हर महीने प्राप्त करेगा। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की अगर हम बात करेंगे तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल यहाँ पे दिया गया है और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल के साथ इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग भी आपको दिया गया है। दोनों का जो परसेंटेज है वो सेम इन्होंने रखा है, इस क्वेश्चन ने रखा है, तो 6% पर एनम। फिर कहता है कि profit before distributed equally after above noted adjustment, यानी जो आपका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है वो आपका क्या है बेटा, इक्वली है, वो आपका क्या है, इक्वली है। फिर उसके बाद कहता है कि ड्यूरिंग द ईयर राम ने विड्रॉ किया है, राम ने कितना विड्रॉ किया है, 8,000 रुपया राम ने विड्रॉ किया है। और अगर हम रहीम की बात करें तो रहीम ने आपका 10,000 रुपया आपका विड्रॉ किया है, ठीक है, पॉइंट क्लियर हो गया। ड्यूरिंग द ईयर, तो इतना बातें समझ में आ गई। फिर आपसे क्वेश्चन कहता है कि the profit of the year before allowing the terms of the partnership deed comes rupees thirty thousand, यानी जो आपका नेट प्रॉफिट यहाँ पे दे रखा है वो कितना दे रखा है आपका, तीस हज़ार रुपया दे रखा है। आपसे क्वेश्चन कहता है कि आपको profit and loss appropriation account बनाना है और साथ ही साथ आप, आपको क्या-क्या बनाना है, आपको profit and loss appropriation account बनाना है और आपको क्या बनाना है, पार्टनर कैपिटल Account बनाना है, और वो भी किस मेथड से, फिक्स मेथड से। देखिए जहाँ पे करंट शब्द दे देगा तो आप ये जान जाएंगे कि ये आपका कौन सा मेथड है, फिक्स मेथड है। बातें इतनी समझ में आ गई। चलिए फिर अब देखो मेन चीज़ें आप इसी तरीके से अपने क्वेश्चन के लिए क्या कर लेंगे, आप लिख लेंगे। ठीक है भैया बेटा, तो देखो जब आप क्वेश्चन कोई भी सॉल्व करो ना तो इस तरीके का आप वर्किंग क्या कर लो, बना लो, ताकि आपको समझने में आसानी रहे और बार-बार आपको किताबों को देखने की ज़रूरत ना पड़े। तो क्वेश्चन बहुत क्लियर है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, सिर्फ आपको अप्रोप्रिएशन बनाना है, पार्टनर कैपिटल बनाना है और वो भी किस मेथड से, फिक्स मेथड से बनाना है। ठीक है, तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन को बनाते हैं और प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन के बाद पार्टनर कैपिटल Account को क्या करेंगे हम, प्रिपेयर करेंगे। ठीक है, तो, अ, फटाफट स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला हमारा पॉइंट क्या है, profit and loss appropriation account, profit and loss appropriation account. ठीक है, for the, for the year ended, for the year ended. तो पहले हम profit and loss appropriation account बनाएंगे और फिर उसके बाद हम क्या बनाएंगे, पार्टनर कैपिटल Account बनाएंगे। बातें समझ में आ गई आप लोगों को? चलिए जल्दी से फॉर्मेट सभी लोग बना लेंगे, बहुत जल्दी से फॉर्मेट बनाएंगे। आइए अब यहाँ पे सबसे पहले अब प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन में हम क्या ट्रांसफ़र करते हैं, ये हो गया आपका पर्टिकुलर, ये हो गया आपका रुपया, ये आप हो गया आपका पर्टिकुलर और ये हो गया आपका रुपया। चलिए तो स्टार्ट करते हैं बाई नेट प्रॉफिट। तो नेट प्रॉफिट आपको देखो, अब देखो किताबों को आपको देखने की ज़रूरत नहीं है, क्यों? क्योंकि सारा चीज़ आपने यहाँ पे लिख रखा है।
सारा का सारा चीज़ आपने यहाँ पे लिख रखा है। तो आप देखो यहाँ पे प्रॉफिट आपका कितना आ गया, थर्टी थाउजेंड। तो नेट प्रॉफिट आपका कितना आ गया, थर्टी थाउजेंड आ गया, ठीक है। अब आप चाहो ना तो आप अपनी किताब को भी यहाँ पे क्या कर सकते हो, बंद कर सकते हो। क्यों? क्योंकि सारी चीज़ तो आपने अपनी वर्किंग नोट में नोट ही कर लिया है, सारी चीज़ तो आपने हाईलाइट कर लिया ना भैया, ठीक है। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। तो नेट प्रॉफिट हमारा हो गया। अब उसके बाद आपको क्वेश्चन कहता है कि भैया सैलरी देनी है, तो ठीक है एक काम करो सैलरी दो। किसको सैलरी देनी है, राम को सैलरी देनी है या रहीम को देनी है? रहीम को देनी है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, रहीम सैलरी, और वो सैलरी कितनी है आपकी, चार सौ रुपया पर मंथ। और मैंने आपसे कहा था कि अगर पर मंथ वाला क्वेश्चन रहेगा तो उसको आपको ईयरली ईयर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे चार सौ गुणे क्या करेंगे आपका, बारह करेंगे, तो बेटा कितना आ जाएगा, बारह चौक अड़तालीस सौ रुपया, ठीक है। तो ये हो गया आपका रहीम का सैलरी। फिर उसके बाद आपको क्या निकालना है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। अब देखो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल के लिए आपको क्या बनाना पड़ेगा बेटा, वर्किंग नोट बनाना पड़ेगा, और ये वर्किंग नोट नंबर वन, ठीक है। अब देखो वर्किंग नोट इसलिए आपको बनाना आवश्यक है क्योंकि जब आप इस तरीके से प्रेजेंटेशन करते हैं अपने किताबों, अपनी कॉपियों में, जब इस तरीके से आप सॉल्व करते हैं ना, तो आपको नंबर जो मिलते हैं ना बेटा, वो पूरे के पूरे मिलते हैं। यानी आपके एग्जामिनर को पता है कि ये बच्चा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कैसे कैलकुलेट कर रहा है, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग को कैसे कैलकुलेट कर रहा है। तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल के लिए भी वर्किंग बनानी है, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग के लिए भी आपको क्या बनानी है, वर्किंग बनानी है, ठीक है। तो सबसे पहले हमारी वर्किंग है कैलकुलेट द, जल्दी से बनाएंगे, calculate the amount of interest on capital. और इसमें सबसे पहले कौन रहेंगे आपके, राम रहेंगे, और फिर उसके बाद अगले कौन रहेंगे आपके, रहीम। अब आपकी इच्छा है तो आप यहाँ पे उस फॉर्मूलों के उस फॉर्मूले को लिख सकते हो जिस फॉर्मूले को मैंने आपको बताया था। सबको याद है फॉर्मूला? फॉर्मूला क्या था हमारा, कैपिटल, मैं नीचे लिख दे रहा हूँ, capital into rate upon hundred into month upon twelve, ठीक है। तो ये हमारा फॉर्मूला है और इस फॉर्मूले से आपको अपना इंटरेस्ट ऑन कैपिटल क्या करना है बेटा जी, कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले राम का देखते हैं। तो राम कितना कैपिटल लेकर आया था, देखो किताब देखने की ज़रूरत नहीं, आपकी स्क्रीन पे ही दिया गया है। कितना, पचास हज़ार। अच्छा, एक जनवरी को इन्होंने स्टार्ट किया था या एक अप्रैल को किया था? एक जनवरी को, यानी पूरे साल भर का इनको मिलेगा इंटरेस्ट। और कोई एडिशनल कैपिटल इन्होंने लगाया है नहीं, तो एडिशनल कैपिटल को कैलकुलेट करने की ज़रूरत है ही नहीं, जब दिया ही नहीं गया है। तो पचास हज़ार और रेट कितना है आपका, सिक्स परसेंट, और ये सिक्स परसेंट आपका इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग के लिए भी है।
Six upon hundred divided twelve by twelve, यहाँ से काटेंगे, बारह से बारह कटा, ज़ीरो से ज़ीरो, ये दो ज़ीरो कट गया। अब यहाँ पे आंसर कितना आ गया आपका? <clears throat> तीन हज़ार रुपया। राम का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कितना आ गया? तीन हज़ार रुपया। उसी तरीके से अब हम रहीम का भी निकालेंगे, तो रहीम का कितना आएगा जल्दी से बताएंगे। तीस हज़ार का छः परसेंट और यहाँ पे बारह से बारह, बारह से बारह कटा, ज़ीरो से ज़ीरो, ज़ीरो से ज़ीरो, कितना आ गया आपका? अठारह सौ रुपया। अब सीधा उठा के आप यहाँ पे पोस्ट कर दीजिए। तो ये हो गए आपके राम, राम का कितना है? तीन हज़ार रुपया, और ये हो गए हमारे रहीम, ये कितने हो गए आपके? अठारह सौ। अब इनको आप जोड़ के यहाँ पे बताइए, ज़ीरो ज़ीरो और ये हो गया आठ और ये हो गया चार। अब कुछ बच्चों के मन में ये आता होगा कि सर ये जो आपने आउटर कॉलम में राम और रहीम को लिखा है, क्या हम इसको डायरेक्ट इनर कॉलम में लिख सकते हैं? तो इसका आंसर है मत लिखिएगा, प्रेजेंटेशन ख़राब हो जाएगी। लिखने को तो आप लिख सकते हैं, ऐसा नहीं कि आप नहीं लिख सकते, लिख सकते हो भाई, आपका अधिकार है, लेकिन आप प्रेजेंटेशन जो होता है ना, परफेक्ट प्रेजेंटेशन जो होता है वो गड़बड़ा जाएगा। ठीक है भैया, तो आउटर कॉलम में आप टोटल अमाउंट लिखिएगा और इनर कॉलम में आप उसको पूरा एक्सप्लेन करके लिखिएगा, जैसे मैंने राम और रहीम का लिखा है। अब फिर उसके बाद हमको क्या निकालना है? इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग निकालना है। अब सवाल ये उठता है कि जब हम इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग निकालेंगे, इसके लिए हम बनाएं वर्किंग नोट नंबर दो। बेटा देखो, ड्राइंग निकालने के मैंने कितने मेथड आपको बताए थे, याद है सबको? मैंने तीन मेथड बताए थे। पहला simple method, product method, average method. यहाँ पर आप कौन सा मेथड लागू करेंगे ये बताइए आप मुझे। सवाल ये उठता है कि यहाँ पे हम कौन सा मेथड लगाएंगे, क्या हम सिंपल मेथड लगाएं या हम प्रोडक्ट के साथ जाएं या फिर हम एवरेज के साथ जाएं। तो आपको देखकर ही लग गया होगा कि सर ये तो एवरेज के साथ जाए जाएंगे हम। क्यों जाएंगे? क्योंकि यहाँ पे जो आपने ड्राइंग की है दस हज़ार या आठ हज़ार, इसमें लिखा है ड्यूरिंग द ईयर ड्राइंग की है आप, ये नहीं लिखा है कि आपने कोई डेट पे ड्राइंग की है। और आपको मैंने बताया था कि जब सिंपल मेथड उस समय यूज़ किया जाता है जब डेट ऑफ ड्राइंग मेंशन ना हो। तो डेट ऑफ ड्राइंग अगर मेंशन नहीं है तो आप सिंपल मेथड को क्या करिए, फॉलो करिए। तो बेटा जी दूसरी वर्किंग हमारी देखेंगे ज़रा, calculate the amount of calculate the amount of interest on drawing. अच्छा, सिंपल मेथड का हम यूज़ करेंगे, यहाँ पे आप लिख लीजिएगा सिंपल मेथड। और सिंपल मेथड का क्या फॉर्मूला है भाई हमारा, जल्दी से बताएंगे क्या है formula. Total drawing into rate upon hundred into six upon twelve. ये है हमारा सिंपल मेथड का फॉर्मूला। ये हमारा किसका, सिंपल मेथड का फॉर्मूला। तो जल्दी से सबसे पहले किसको देखेंगे हम, राम को, और फिर किसको देखेंगे हम, रहीम को। तो बेटा राम ने कितना रुपया विड्रॉ किया है ज़रा देखिए स्क्रीन पे, आठ हज़ार और दस हज़ार। तो यहाँ पे हो गया आठ हज़ार।
आठ हज़ार, और रेट कितना, वही छः परसेंट, और यहाँ पे छः बटा क्या आपका बारह, यहाँ पे कितना आ गया फिर, रहीम ने कितना विड्रॉ किया है आपका दस हज़ार, राइट। तो ten thousand into six upon hundred into six upon twelve, बेटा बारह से ये काटेंगे एक बटा दो आ जाएगा, फिर इसको इससे काटेंगे तो यहाँ पे तीन आ गया, ज़ीरो से ज़ीरो, ज़ीरो से ज़ीरो, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा बेटा दो सौ चालीस रुपया। और यहाँ पे काटेंगे फिर वही एक बटे दो, दो से यहाँ पे काटा तीन आया, और ये ज़ीरो से ज़ीरो काटा, यहाँ पे कितना आ गया आपका तीन सौ रुपया, यानी राम का दो सौ चालीस और रहीम का आपका तीन सौ रुपया आ गया। अब उठा के आप यहाँ पे क्या कर दीजिए, पोस्ट कर दीजिए। बहुत जल्दी से आप नोट करिए। और साथ ही साथ मैं आपको ये बताऊं कि हर दिन आपका ये क्लासेस चलता है, हर दिन आपको एक नया नया लेक्चर आपको मिलेगा। आप लाइव क्लास अगर आपको लेना है तो लाइव क्लास के लिए आप हमारे Accountingguru ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ पे हम इसको लाइव आपका अनाउंस करेंगे, लाइव क्लास चलाएंगे, और यूट्यूब पे आप इसको रिकॉर्डेड फॉर्म में क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं। ठीक है, चलिए फिर फटाफट अब इसके अमाउंट को हम पोस्ट करते हैं। तो यहाँ पे राम का कितना आ गया आपका, जल्दी से मुझे बताएंगे। राम का आ गया आपका, आ, राम का आ गया दो सौ चालीस रुपया, और हमारे आ, इनका रहीम का कितना आ गया आपका तीन सौ, कितना आया था तीन सौ ना, तीन सौ रुपया। तो टोटल हमने जोड़ा तो कितना आ गया हमारा पाँच सौ चालीस रुपया। बस, और कुछ ट्रीटमेंट करने की आपको ज़रूरत नहीं है। आपने इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकाल लिया, आपने इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग निकाल लिया, साथ ही साथ आपने सैलरी जो थी वो सैलरी भी आपने निकाल लिया। अब एक चीज़ बाकी है कि जो अवेलेबल प्रॉफिट है उस अवेलेबल प्रॉफिट को आपको इक्वली फॉर्म में बांटना है। लेकिन सबसे पहले आपको उस अवेलेबल प्रॉफिट को फाइंड आउट करना पड़ेगा कि सर वो हमारा अवेलेबल प्रॉफिट आएगा कैसे। तो अब आप एक काम करिए, total credit total total debit को फाइंड आउट करिए जल्दी से जल्दी से। टोटल क्रेडिट आप मुझे बताएंगे। देखिए टोटल क्रेडिट हमारा कितना आ रहा है, टोटल क्रेडिट हमारा आ रहा है तीस हज़ार पाँच सौ चालीस रुपया। और अगर हम टोटल डेबिट की बात करें तो टोटल डेबिट हमारा कितना आ रहा है भाई, चार हज़ार, चार हज़ार, आठ हज़ार हो गया, और आठ में एक और जोड़ेंगे नौ हज़ार दो सौ, नौ हज़ार छः सौ, नौ हज़ार छः सौ, ठीक है, नौ हज़ार छः सौ। तो बेटा इसको अब देखो डेबिट बराबर है कि क्रेडिट बराबर है, अरे सॉरी डेबिट बड़ा है कि क्रेडिट बड़ा है। अब आप कहोगे सर क्रेडिट बड़ा है, यानी आपके पास अवेलेबल प्रॉफिट था तीस हज़ार पाँच सौ चालीस रुपया, जिसमें से आपने एडजस्ट कर दिया नौ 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 हज़ार छः सौ रुपया एडजस्ट कर दिया, तो अभी बचा कितना ये बताइए, रिमेनिंग बचा कितना, जल्दी से कैलकुलेटर का यूज़ करिए और जल्दी से मुझे बताइए कितना, बीस हज़ बीस हज़ार।
नौ सौ चालीस रुपया अभी बचा है, बीस हज़ार नौ सौ चालीस रुपया बचा है। तो इस बीस हज़ार नौ सौ चालीस को सुमित बताओ क्या करेंगे? सर इस बीस हज़ार नौ सौ चालीस को राम और रहीम में बांट देंगे, वो भी कैसे? इक्वल इक्वल, इक्वल का मतलब एक बटा दो, एक बटा दो ना, एक बटा दो, एक बटा दो। तो ज़रा जल्दी से बताइए मुझे कितना आएगा। और यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, टू पार्टनर कैपिटल Account, और ये हो गया राम और ये हो गया आपका क्या, रहीम। तो बाबू कितना आया, दस हज़ार चार सौ सत्तर रुपया, और यहाँ पे दस हज़ार चार सौ सत्तर रुपया, ठीक है। तो ये हो गए हमारे पार्टनर कैपिटल Account के बैलेंस बीस हज़ार नौ सौ चालीस, और यहाँ पे आपका डेबिट भी बराबर हो गया और आपका क्रेडिट भी क्या हो गया, बराबर हो गया, यानी आपका profit and loss appropriation account बनकर तैयार हो गया। बताइए कितना इजी है, कितना इजी है profit and loss appropriation account बनाना। बस आप लोग थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हो कि सर कौन सा अमाउंट कहाँ पोस्ट करें और कौन सा अमाउंट कैसे कैलकुलेट करें। तो आपको मैं फिर से बता रहा हूँ कि आपने एडजस्टमेंट सब कुछ पढ़ रखा है, कैसे, अगर नहीं पढ़ा तो प्लेलिस्ट से आप पढ़ ली, प्लेलिस्ट से आप पढ़ लीजिए, प्रीवियस के जो हमारे लेक्चर हैं उनको आप देखिए, सारी की सारी चीज़ें आपको क्लियर होंगी, एक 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 चीज़ आपके लिए क्लियर होगी, वादा है मेरा। तो चलिए हमारा प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन बनकर रेडी हो चुका है। अब बारी किसकी है, पार्टनर कैपिटल Account की। और पार्टनर कैपिटल Account वो भी किस मेथड से बनाना है, फिक्स मेथड से बनाना है। और फिक्स मेथड में कितने Account बनाए जाते हैं, सुमित जल्दी से बताइए मुझे, फिक्स कैपिटल मेथड में पार्टनर के कितने Account बनाए जाते हैं? दो, दो Account बनाए जाते हैं, एक है हमारा पार्टनर कैपिटल Account और एक है हमारा पार्टनर करंट Account. अब पार्टनर करंट Account में कितने ट्रांजैक्शन जाते हैं, जल्दी से अर्जुन बताइए मुझे, कितने ट्रांजैक्शन जाते हैं? चार ट्रांजैक्शन जाते हैं, बता रखा है, opening balance, closing balance, permanent drawing, additional drawing, इनके अलावा कुछ नहीं जाएगा। रेस्ट ऑफ द ट्रांजैक्शन वो सब के सब किस में चले जाएंगे, करंट Account में। तो जो आपका पार्टनर कैपिटल Account है उसको आप ज़्यादा से ज़्यादा तीन से चार लाइन का बनाइएगा, ऐसे नहीं कि आधा आधा पन्ना आपने खींच दिया, नहीं भाई, चार ट्रांजैक्शन भेजने हैं, ज़्यादा से ज़्यादा चार लाइन या पांच लाइन, इससे ज़्यादा नहीं। हाँ, करंट Account में नंबर ऑफ ट्रांजैक्शन ज़्यादा है तो आप उसको अपने हिसाब से देखकर बना सकते हैं। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के हम लोग डायरेक्ट अब, अब बात करते हैं पार्टनर करंट Account की। और पार्टनर करंट Account नहीं, पार्टनर कैपिटल Account की अब हम क्या करते हैं, बात करते हैं। तो देखो पार्टनर कैपिटल Account बनाने के लिए फटाफट फॉर्मेट को आपको बनाना पड़ेगा। चलिए हम उसको बना लेते हैं। तो ये हमारा दूसरा पोर्शन है और वो क्या है हमारा पार्टनर capital account, partner capital account for year ended, for year ended, और ब्रैकेट में लिखिएगा क्या, under fix capital method, under fix capital method. ठीक है भैया, तो कितने पार्टनर हैं भाई हमारे? सर हमारे दो पार्टनर हैं, तो कॉलम भी कितना बनेगा हमारा, दो कॉलम बनेगा। जल्दी से बना लीजिए। ये हो गए राम और ये हो गए रहीम, ये हो गए राम और ये हो गए हमारे रहीम। ठीक है, राम और रहीम दोनों का पार्टनर कैपिटल Account बनकर रेडी है। अच्छा, साथ ही साथ हम फॉर्मेट बना लेते हैं पार्टनर करंट Account का भी। Partner current account, partner current account. थोड़ा सा हाथों को आप थोड़ा सा तेज करिए, ठीक है, जल्दी जल्दी फॉर्मेट बनाइए, जल्दी जल्दी, क्योंकि एक चीज़ हाँ एक साथ बनाएंगे। मैं आपको बताऊं, अगला क्वेश्चन मैं आपको एक साथ कराऊंगा, मतलब सर जिसमें आप एप्रोप्रिएशन एक साथ बनाएंगे, एप्रोप्रिएशन के साथ आप पार्टनर कैपिटल Account भी एक साथ बनाएंगे। सर क्या हम ऐसा बना सकते हैं? अरे क्यों नहीं बना सकते यार, आपके अंदर वो टैलेंट है, बस आप अपने उस टैलेंट को छुपा कर रखे हो। निकालो उसे, निकालना पड़ेगा क्योंकि पेपर आ, आ गया है भैया, अब नहीं निकालोगे तब कब निकालोगे यार, निकालना पड़ेगा भाई। चलो फिर बनाते हैं। अब ये हो गए हमारे राम और ये हो गए रहीम, ये हो गए राम और ये हो गए आपके रहीम। ठीक है, राम, अच्छा राम लेकर, राम नाम सुनकर बड़ा अच्छा लग रहा है, क्यों भाई लग रहा है कि नहीं लग रहा है? किसको किसको लग रहा है बेटा कमेंट ज़रूर करें। मुझे तो भैया बहुत अच्छा लग रहा है, मन कह रहा है कि सारे क्वेश्चन में रामे राम आ जाएं। ठीक है, आइए तो बेटा जल्दी से अब बैलेंस बीडी बताएंगे, बाय बैलेंस बीडी। तो इनका ओपनिंग कैपिटल कितना है? अब देखो आप स्क्रीन पे देखो, स्क्रीन पे देखो, आपने वो वर्किंग बना रखी है, शॉर्ट नोट बना रखा है क्वेश्चन का। ये देखिए पचास हज़ार और तीस हज़ार, जल्दी से पोस्ट कर डालिए। और अच्छा, कोई एडिशनल ड्राइंग, सॉरी कोई एडिशनल कैपिटल, कोई परमानेंट ड्राइंग तो है नहीं, तो इसका मतलब यही हमारा बैलेंस बीडी, सुमित मेरी बात ध्यान से सुनो, यही हमारा बैलेंस बीडी ही हमारा क्या हो जाएगा, बैलेंस सीडी। सर खत्म? हाँ भैया खत्म, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। अगर कोई एडिशनल ड्राइंग होती, सॉरी एडिशनल कैपिटल होता तो हम उसको इसमें दिखाते, लेकिन क्वेश्चन में जब दिया नहीं है तो हम अपने घर से भी लेकर नहीं आने वाले हैं।
ठीक है बेटा। भाई एक तो हमारे घर में वैसे लूट मची है, ऊपर से हम यहाँ पे ले आए तो हम इतने ज़्यादा बुद्धिमान तो दिख नहीं रहे हैं आपको, ठीक है। तो लीजिए आपके ये राम रहीम के पार्टनर कैपिटल Account हमारा बनकर रेडी हो गया। अब बारी किसकी है, पार्टनर करंट की। तो सर क्या पार्टनर करंट में भी कोई बैलेंस बीडी बैलेंस सीडी होगा? देखो सीडी तो होगा, सीडी तो निकलेगा, लेकिन बीडी डिपेंड करता है क्वेश्चन में दिया है या नहीं दिया है, दिया है या नहीं दिया है। अच्छा एक चीज़ मैं आपको बता दूं, आप यहाँ पे बैलेंस बीडी नहीं लिखेंगे। अब आप कहोगे सर ऐसे कहाँ हैं, गलत कटवा दिए हमारा। हम गलत नहीं कटवाए, हम जानबूझ के गलत लिखे हैं। सर कहाँ हैं? क्योंकि Business स्टार्ट हो रहा है और Business स्टार्ट जब होता है तो पैसा लगाया जाता है, और वहाँ पे बैलेंस बीडी बैलेंस कहाँ से आएगा भाई? वहाँ तो आपको लिखना पड़ेगा क्या, बैंक Account. भाई जब आप पैसा लगाते हो Business में, एंट्री यही तो करते हो, bank account debit to capital, यही, यही तो करते हो ना भैया, कि कुछ और करते हो। अब स्टार्टिंग आपने किया है तो बैंक को आपको क्या करना पड़ेगा, डेबिट करना पड़ेगा। बातें समझ में आ गई कि नहीं आ गई? बातें समझ में आ गई? Business स्टार्ट हो रहा है, इस बात को भी आपको याद रखना है। सपोज करिए यही क्वेश्चन एग्जाम में आ गया और आपने बीडी लिख दिया, तो आपको क्या लगता है एग्जामिनर नंबर दे देगा आपको? आंसर है नहीं बेटा, एग्जामिनर बहुत शाना है, आपका नंबर काट लेगा और आप कुछ कर भी नहीं पाएंगे। ये जानिए, समझ में आ गया कॉन्सेप्ट। अब देखिए प्रश्न में कोई भी बैलेंस बीडी नहीं दे रखा है, आप एक काम करेंगे, ऐसे करके ऐसे डैश डैश मार देंगे। सर क्या ये मारना ज़रूरी है? आपकी इच्छा है, लिखिए, क्योंकि Business स्टार्ट ही कर रहे हैं आप, तो बीडी का कोई कॉन्सेप्ट आता ही नहीं है, ठीक है। अब देखो आ, बाकी बचा कुचा कुछ क्या भाई, सबसे पहले इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दे दीजिए दोनों को, कितना निकाला था आपने, जरा profit and loss appropriation check कर लीजिए। प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन में देखो तीन हज़ार और अठारह सौ, जल्दी जल्दी लिखिए यहाँ पे, तीन हज़ार और अठारह सौ। अच्छा सैलरी भी किसको, किसी को दी जा रही थी, तो यहाँ पे सैलरी, यहाँ पे क्या लिखेंगे, सैलरी। और सैलरी कितनी, सैलरी कितनी ये बताइए ज़रा, बताइए कितना, अड़तालीस सौ। कितना आपका, अड़तालीस सौ। और राम में लिखेंगे या रहीम में लिखेंगे? राम रहीम में लिखेंगे। अच्छा एक चीज़ और जानिए, एक चीज़ और जानिए, आप ये पैसा पोस्ट कहाँ से कर रहे हो? अप्रोप्रिएशन से पोस्ट कर रहे हो ना, ये पैसा आप कहाँ से पोस्ट कर रहे हो? अप्रोप्रिएशन से। तो आप यहाँ पे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल के जगह by profit and loss appropriation भी लिख सकते हो।
और ब्रैकेट में इंटरेस्ट ऑन कैपिटल लिख दीजिएगा। जहां आपने सैलरी लिखी वहां पे by profit and loss appropriation लिख सकते हो और ब्रैकेट में क्या लिख दीजिएगा, सैलरी लिख दीजिएगा। हाँ, नहीं लिखेंगे तो भी सही रहेगा, कोई गलती इसमें नहीं रहेगी बेटा, कोई गलती नहीं रहेगी, ठीक है। अब अच्छा कुछ और भी था इधर, क्या जाएगा इधर डेबिट साइड में, ड्राइंग जाएगा क्योंकि पैसा निकाला गया है। किसने कितना पैसा निकाला है ज़रा चेक करके बताइए मुझे। आठ हज़ार और दस हज़ार ना, आठ हज़ार और दस हज़ार। देखो मैंने धीरे से देख लिया, स्क्रीन थोड़ी सी टर्न हुई ना, मैंने धीरे से देख लिया। और इधर टू क्या आपका इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, पहले वाले का दो सौ चालीस राम का और दूसरे वाले का तीन सौ। अच्छा अभी और भी कुछ है क्या सर? अरे वो प्रॉफिट जो डिस्ट्रीब्यूट कर किए थे आप, जिसमें कितना इक्वल इक्वल डिस्ट्रीब्यूट किए थे आप लोग ना, इक्वल इक्वल डिस्ट्रीब्यूट किए थे। हाँ भाई कितना था, दस हज़ार चार सौ सत्तर रुपया। बस बस बस, काम ख़त्म, काम ख़त्म। जल्दी से बताइए, जल्दी से आप मुझे बताइए कितना भैया, दस हज़ार, दस हज़ार, एक बार बता देंगे मुझे फिर से, दस हज़ार चार सौ सत्तर। मैं एक बार देख लेता हूँ स्क्रीन पे, कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया, ये रहा दस हज़ार चार सौ सत्तर, करेक्ट। और इधर भी कितना, दस हज़ार चार सौ सत्तर। बस सारा कुछ पोस्ट हम कर चुके हैं। अब आपको सिर्फ एक काम करना है और वो है क्या, लपेटना, मतलब अरे बंद करना भाई। जल्दी से बैलेंस सीडी बताइए और आपका आंसर आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, मतलब आपके बताने के बाद। जल्दी से जोड़िए, देखो दस हज़ार और ये इधर दस हज़ार चार सौ सत्तर और इधर तीन हज़ार है, तो ये तेरह हज़ार चार सौ सत्तर हो जाएगा, ठीक है। इधर कितना है भाई, आ, मतलब सत्रह हज़ार, सत्रह हज़ार, कैलकुलेटर कैलकुलेटर, हाँ जल्दी से देखिए, दस हज़ार ये हो गया, चार हज़ार ये हो गया, दस चार चौदह हो गया, चौदह एक पंद्रह हो गया, तो पंद्रह हज़ार तो ऐसे हो गया। फिर आठ दूनी सोलह, आठ आठ सोलह, सोलह मतलब एक हज़ार हो गया, सोलह हज़ार, सोलह हज़ार छः सौ, सोलह हज़ार छः सौ में सत्रह हज़ार सत्तर रुपया हो गया, ठीक है। अब उसके बाद इसको माइनस करिए, अपना बैलेंस शीट फाइंड आउट करिए, ठीक है। जल्दी से आप मुझे माइनस करके बैलेंस बताएंगे इसका कितना आ रहा है। अच्छा इसका आ रहा है आपका पाँच हज़ार दो सौ तीस रुपया, घटा लीजिएगा। और इसका जो आ रहा है रहीम का, वो आ रहा है आपका छः हज़ार सात सौ सत्तर। ये मैंने आपकी किताब से देखा है, सच्ची बता रहा हूँ, सच्ची बता रहा हूँ, कसम खिलवा लो। ये कितना, ये मैंने आपकी किताब से देखा है, लेकिन यकीन मानो इतना ही आएगा। आपका मन है आप चेक करो, चेक करो, कोनो दिक्कत नहीं है भैया, हम सही हैं, चेक करके देख लीजिए, ठीक है भैया। समझ में आ गई इतनी बातें?
इतनी बातें समझ में आ गई? हाँ हाँ ठीक है, समझ में आ गया आप लोगों को। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। अब इलस्ट्रेशन नंबर एट की तरफ चलते हैं। अब इलस्ट्रेशन नंबर एट को अगर हम स्टार्ट करें तो यहाँ पर एक शब्द आपको दे रखा है, कहता है गारंटी गिवन बाय फर्म। अभी तो हमने गारंटी वाला कॉन्सेप्ट ही नहीं पढ़ा है मालिक। हाँ भाई, अभी तो हमने गारंटी वाला कॉन्सेप्ट ही नहीं पढ़ा है। चलिए कोई बात नहीं, नहीं पढ़ा तो अब पढ़ लेते हैं ना, दिक्कत ही क्या है ये बताइए। गारंटी कॉन्सेप्ट तो आप ऐसे समझो कि जस्ट लाइक का हलवा पूड़ी, हलवा पूड़ी खाए हो कि नहीं खाए हो, बस उसी तरीके से गारंटी है। होता क्या है कॉन्सेप्ट समझो ध्यान से, हेडिंग डालो जरा सभी लोग पहले, जितने भी बालक लोग देख रहे हैं क्लास को, जरा हेडिंग डालिए सभी लोग और जरा बताइए मुझे, कमेंट करके ज़रूर बताइए बाबू समझ में आया कि नहीं आया। ये जो क्वेश्चन आपको कराया मैंने अभी, समझ में आया कि नहीं आया। आपका एक छोटा सा कमेंट, एक छोटा सा लाइक, एक छोटा सा शेयर इस चैनल को बहुत सपोर्ट करेगा। ठीक है, कमेंट ज़रूर करिए अगर आप इसको देख रहे हैं तो। चलिए फिलहाल अभी आप सभी लोग अगला हेडिंग डालिए बाबू, गारंटी। देखो गारंटी शब्द सुनकर आपके मन में क्या आता है, मैं बताऊं आपके मन में क्या आता है। आपके मन में बल्ब आता होगा। सर बल्ब, क्या बात कर रहे हो, कौन सा बल्ब? अरे जो आपके घर में एलईडी लगी है, जो वो गोल गोल लट्टू टाइप का लगा है, वो भी तो एक गारंटी ही है। और कौन सी गारंटी सर? अरे एक साल पहले अगर ख़त्म हो गया, खराब हो गया, तो दुकानदार आपसे क्या पैसा लेगा? आंसर है नहीं। आप उसके मुंह पे जाओ के वो रखो, अरे सॉरी मुंह पे ना रखो भाई, ठीक है, आप उसके दुकान पे जाओ रखो और कहो मालिक ख़राब हो गया, तो ऐसे ऐसे चेक करेगा, डेट देखेगा और आपको नया ला के दे देगा। यही तो गारंटी है। गारंटी का मतलब क्या होता है? गारंटी का मतलब होता है भैया अगर इस पर्टिकुलर चीज़ से अगर हम कम आए, जो भी हमने आपसे वादा किया, guarantee just like a promise, guarantee is just like a क्या, प्रॉमिस। अगर जैसे सपोज करिए कि जब आप इस चैप्टर में गारंटी को पढ़ोगे ना, तो इस चैप्टर में गारंटी को दो भागों में क्लासीफाई किया गया है। कितने भागों में क्लासीफाई किया गया है? दो भागों में क्लासीफाई किया गया है। एक है हमारा फर्म गारंटी, मेरे साथ आप लोग बोलते रहिएगा, एक है हमारा क्या, फर्म गारंटी, और एक है हमारा इंडिविजुअल गारंटी। क्या है भाई? इंडिविजुअल गारंटी। मेरे साथ बोलते रहिए भैया। फर्म गारंटी का मतलब क्या होता है पहले ये समझिए। फर्म गारंटी का मतलब होता है, अच्छा फर्म का मतलब क्या होता है ये बताओ, गारंटी वारंटी तो बाद में बात करेंगे। फर्म का मतलब क्या होता है जरा बताएंगे? फर्म का मतलब होता है कलेक्शन ऑफ पार्टनर। और यहाँ पर इसका सीधा सीधा मतलब ये है कि यहाँ पे जो गारंटी दी जाएगी वो ऑल पार्टनर के द्वारा दी जाएगी।
यहाँ पे जो गारंटी दी जाएगी वो किसके द्वारा दी जाएगी? ऑल पार्टनर के द्वारा दी जाएगी। अब सवाल ये उठता है कि सर किसको दी जाएगी वो guarantee? It's depend on your question यार, इट्स डिपेंड ऑन क्या? योर क्वेश्चन, ठीक है। और इंडिविजुअल गारंटी यहाँ पर एक सिंगल पार्टनर गारंटी देगा। एक सिंगल पार्टनर क्या देगा बेटा? गारंटी देगा। इतना कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। जब क्वेश्चन बोले कि फर्म गारंटी, इसका मतलब ये है कि भैया सारे पार्टनर मिलकर गारंटी दे रहे हैं। और अगर क्वेश्चन ये बोल दे भैया इंडिविजुअल गारंटी, तो इंडिविजुअल में उसका नाम लिखा रहेगा। एक एग्जाम्पल से समझते हैं, तब जाके आपको ये कॉन्सेप्ट पूरा और अच्छे से समझ में आएगा। जैसे सपोज करिए कि चार पार्टनर थे, ए बी सी और डी, चार पार्टनर थे, ठीक है। अब ये जो डी है ये एकदम नया नया पार्टनर है। ये कौन है आपका? न्यू पार्टनर है। इसको Business का एक्सपीरियंस नहीं है, इसको Business का क्या नहीं है? एक्सपीरियंस नहीं है। तो इसने कहा कि यार मैं आपका पार्टनर तो बन जाऊं, लेकिन मुझे प्रॉफिट कितना होगा? भाई सीधी सी बात है, आप किसी फर्म में जाते हो as a partner, as a owner, या कहीं पे भी नौकरी वोकरी करने जाओगे तो सैलरी पूछोगे कि नहीं पूछोगे? बताओ ज़रा मुझे, सैलरी पूछोगे कि नहीं पूछोगे? सर पूछेंगे। पैसा पूछोगे कि नहीं पूछोगे? पूछेंगे। डी ने भी यही पूछ लिया। अच्छा, इन तीनों पार्टनर को इतना कॉन्फिडेंस था, इतना कॉन्फिडेंस था कि इन तीनों ने कहा कि भाई साहब आपको मिनिमम कितना बोला मैंने, मिनिमम दस हज़ार रुपये से कम तो नहीं मिलने वाला है। मतलब इन्होंने दस हज़ार रुपया क्या दे दिया? गारंटी दे दिया। ध्यान से सुनिएगा, गारंटी उस समय एक्टिव होगी जब डी दस हज़ार से कम पाएगा। ध्यान से सुनिएगा, डी दस हज़ार से कम पाएगा। अगर मान लीजिए डी दस हज़ार से ज़्यादा पा रहा है, तब तो कोई गारंटी का सवाल ही नहीं उठता। भाई आपने क्या पढ़ा है कि जैसे मान लीजिए वो बल्ब है, एक साल पहले ख़राब होगा तो ही बल्ब बदला जाएगा ना, एक साल के बाद अगर ख़राब होता है तो क्या बल्ब बदला जाएगा? आंसर है नहीं सर, उस केस में कैसे बदला जाएगा? यानी जब आप उस क्राइटेरिया से नीचे आएंगे तभी गारंटी का रूल आपका क्या होगा, लागू होगा। तो तीनों ने मिलकर दिया, यानी ए बी सी ने दिया, किसको दिया? डी को दिया कि मिनिमम कितना रुपया होगा आपका, दस हजार रुपया आपको प्रॉफिट मिलेगा। अब केस नंबर वन देखिए। अच्छा, इनका जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है, मान लीजिए पी एस आर इनका इक्वली है, इनका पी एस आर बाबू क्या है आपका, इक्वली है, ठीक है। अब मान लीजिए पहले साल जो प्रॉफिट हुआ वो अस्सी हज़ार का प्रॉफिट हुआ, मतलब सब कुछ काटने पीटने के बाद।
अस्सी हज़ार का प्रॉफिट। तो अगर अस्सी हज़ार का प्रॉफिट हुआ है तो ये अस्सी हज़ार का प्रॉफिट किस में बटेगा? चारों में बटेगा कि नहीं बटेगा? भाई चारों में बटेगा। तो कैसे बटेगा? अस्सी हज़ार, अस्सी हज़ार एक बटा चार, तो कितना आ गया? बीस हज़ार। इसका भी, बी का भी कितना आएगा? बीस हज़ार। सी का भी कितना आएगा? बीस हज़ार। और डी का भी कितना आएगा? बीस हज़ार। सही है कि नहीं है? अब देखो ए बी सी ने वादा कितने रुपए का किया था ये बताइए। ए बी सी ने वादा कितने का किया था? दस का। मिल कितना गया? बीस का। तो क्या आपको एक्स्ट्रा पैसा कुछ दिया जाएगा क्या? आंसर है नहीं सर। अब इसमें गारंटी वाला रूल अप्लीकेबल होगा ही नहीं। अब सवाल ये उठता है कि सर गारंटी वाला किस वाला लागू कब होगा? अब देखो, अब बताते हैं हम। जैसे मान लीजिए आपका प्रॉफिट, चलिए केस बदल देते हैं, आपका जो प्रॉफिट आया इस बार तीस हज़ार रुपया आया। कितना आया? तीस हज़ार रुपया प्रॉफिट आया। लीजिए, तो अब सर क्या होगा? अरे इस तीस हज़ार को बांटो तो पहले, तब ना देखेंगे गारंटी कैसे दिखा कैलकुलेट की जाती है। पहले इस तीस हज़ार को बांटो तो पहले, तो राम ए को कितना मिलेगा? तीस हज़ार का एक बटा चार, बताइए कितना मिलेगा? काटने पे आ, आठ डिवाइड करेंगे सात अट्ठाईस, हाँ कितना? सात हज़ार पाँच सौ रुपया। ठीक है, ए को भी कितना मिला? सात हज़ार पाँच सौ। बी को भी कितना मिला? सात हज़ार पाँच सौ। सी को भी कितना मिला? सात हज़ार पाँच सौ। और डी को कितना मिला? सात हज़ार पाँच सौ। अब देखो डी रोने लगा, सर धोखा हो गया मेरे साथ, धोखा हो गया मेरे साथ, आपने बोला था कितने को? दस, मुझे मिला कितना? सात हज़ार पाँच सौ। सर मैं क्या करूं, मैं बर्बाद हो गया। अरे कहाँ है बर्बाद हो गए भाई, अभी तीन लोग जिंदा हैं और वही तीन लोग मिलके आपको गारंटी दिए हैं। तो सर क्या होगा? इसका मतलब ये है कि आपको वादा कितने का किया गया था ये बताइए। आपको वादा किया गया था दस का, आपको मिला कितना? सात हज़ार पाँच सौ। तो आपके बैलेंस में शॉर्टेज कितना आया? ढाई हज़ार का। सही कह रहा हूँ कि गलत कह रहा हूँ? तो इस ढाई हज़ार का जो आपका शॉर्टेज आया है ना, इस शॉर्टेज को भरेगा कौन? तीनों भरेंगे, क्योंकि वादा किसने किया था? तीनों ने किया था ना। और सर कैसे भरेंगे, ये भी सवाल उठता है। सर कैसे भरेंगे? देखो अगर क्वेश्चन में दिया है कि इस रेशियो में भरेंगे तो आप उस रेशियो में बांट दीजिएगा, दिया रहेगा। और अगर नहीं भी दिया तो जो इनका पुराना रेशियो है उसी रेशियो में इनको क्या कर दीजिएगा, आप बांट दीजिएगा। उसी रेशियो में इनको क्या कर दीजिएगा, बांट दीजिएगा। यानी इस ढाई हज़ार को कैसे बांटेंगे? इक्वली बांट देंगे, इक्वली ले लेंगे। ठीक है, तो जरा बताइए मुझे कितना आएगा, पहले वाले का कितना आएगा?
आठ सौ तैंतीस दशमलव तीन तीन। मैं आठ सौ तैंतीस लिख दूँ, यहाँ पे भी आठ सौ तैंतीस लिख दूँ, एक रुपया किसी का बढ़ा दूंगा, ठीक है, एक रुपया किसी का मैं क्या करूँगा, बढ़ा दूंगा। जैसे किसी के जगह आठ सौ तैंतीस के जगह मैं क्या लिख दूँ, आठ सौ चौंतीस लिख दूँ, भाई तभी तो बैलेंस हुआ बराबर होगा, नहीं तो एक रुपये का शॉर्टेज आपको दिखता रहेगा। समझ में आ गया? तो सात हज़ार पाँच सौ में से ए का बैलेंस कितना घटा देंगे, आठ सौ तैंतीस, बी का भी बैलेंस कितना घटा देंगे, आठ सौ तैंतीस, सी का भी कितना घटा देंगे, आठ सौ चौंतीस। सिर्फ अब आप कहोगे सर एक रुपया ज़्यादा क्यों ले रहे हो, सिर्फ बैलेंस बराबर करने के लिए भाई, वरना point three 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 करके आ रहा था, तो पॉइंट थ्री थ्री को कहाँ हम एडजस्ट करेंगे। और सर यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे अब आप मुस्कुराइए क्योंकि आपका दस हज़ार क्या हो चुका है पूरा, आठ सौ तैंतीस, आठ सौ तैंतीस प्लस आठ सौ चौंतीस, तो इसका कितना बैलेंस आ गया अब दस हज़ार। इसका बैलेंस कितना आ गया अब आपका दस हज़ार। बताइए इतनी बातें समझ में आई कि नहीं आई, इतनी बातें समझ में आई? अच्छा ए का भी बैलेंस बता दीजिए, बी का भी बैलेंस बता दीजिए, और लगे हाथ किसका बता दीजिए, सी का भी बता दीजिए। चलिए जल्दी से आप मुझे बताइए, सात हज़ार पाँच सौ में से आठ सौ तैंतीस रुपया घटाएंगे कितना आएगा, जल्दी से मुझे घटा के बताइए बाबू, कितना आएगा, कितना, इंग्लिश बताओ। <laughs> छः हज़ार छः सौ सिक्स सेवन, छः हज़ार छः सौ सड़सठ रुपया, six thousand six hundred sixty seven, ठीक है। यहाँ पे भी वही हाल है और यहाँ पे भी वही हाल है, ठीक है। अच्छा यहाँ पे एक रुपया कम हो जाएगा ना, यहाँ पे छः छः हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका छः छः हो जाएगा। बातें समझ में आ गई कि नहीं आ गई? अब इसके साथ साथ जर्नल एंट्री भी देख लीजिए भाई इनकी, इसके साथ साथ आप क्या देख लीजिए, इनकी जर्नल एंट्री भी देख लीजिए। अब देखो बेटा, जिसको मिलेगा, मिलेगा किसको, जिसको भी मिले उसका, उसका बैलेंस बढ़ेगा कि घटेगा? उसका बैलेंस बढ़ेगा, यानी उसका कैपिटल बढ़ेगा कि घटेगा? बढ़ेगा। उसका कैपिटल क्रेडिट करेंगे कि डेबिट करेंगे? उसका कैपिटल क्रेडिट कर देंगे। और जिसका कैपिटल घट रहा है, किसका कैपिटल घट रहा है? जिसने गारंटी दे रखा है, तो यानी A capital debit, B capital debit, C capital debit और टू डी कैपिटल, यानी गारंटी देने वाले का कैपिटल हो जाएगा डेबिट और जिसको गारंटी मिल रही है उसका कैपिटल क्या हो जाएगा, क्रेडिट। तो यहाँ पे एंट्री क्या होगी लिखिए जरा, A capital, A capital account debit, और कितने रुपए से, वही, ठीक है, फिर बी कैपिटल हाँ, Account डेबिट 833, फिर सी कैपिटल Account डेबिट कितने से, 834, और यहाँ पे to D capital, to D capital कितने से, ढाई हज़ार से, ढाई हज़ार से ना, ढाई हज़ार से, ढाई हज़ार से। तो ये जो है आपका, ध्यान देंगे, ये लोग कौन है भाई, ये कौन है, गारंटी देने वाले, है ना। और ये कौन है आपका, गारंटी पाने वाले। आप ऐसे लिख लीजिए, यानी जो गारंटी दे रहा है उसका कैपिटल डेबिट हो जाएगा और जो गारंटी जिसको मिल रही है उसका कैपिटल क्या हो जाएगा आपका, क्रेडिट हो जाएगा। बताइए कॉन्सेप्ट कैसा लगा, इजी है कि नहीं है, बताइए ज़रा, कॉन्सेप्ट इजी है कि नहीं है, बताइए, कॉन्सेप्ट इजी है ना। अब लगे हाथ नरेशन भी लिख सकते हैं। अब नरेशन क्या लिखें, अरे भैया जो किया है आपने, गारंटी अमाउंट डिस्ट्रीब्यूटेड, बस इतना ज़्यादा सोचने की क्या ज़रूरत है यार। बातें समझ में आ गई कि नहीं आ गई, बातें आ गई। बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है फर्म गारंटी। और उससे सिंपल कॉन्सेप्ट जानते हो क्या है, उससे ज़्यादा सिंपल कॉन्सेप्ट ये है इंडिविजुअल गारंटी। इसमें फर्म का कैलकुलेशन ही नहीं है। इसमें जैसे मान लीजिए कि ए ने डी को गारंटी दिया तो सिर्फ ए का कैपिटल डेबिट करेंगे, हाँ, और हाँ, और बी ने अगर दिया है तो बी का कैपिटल करेंगे। सर सी ने गारंटी दिया तो भैया सी का कैपिटल डेबिट करेंगे, उसमें क्या है यार, बस सेम कॉन्सेप्ट है, सेम कॉन्सेप्ट है। बताओ टफ लगा या इजी? अरे यार इससे ज़्यादा इजी और क्या लोगे। आईसीएआई वाले आपको जानते हो पागल बनाते हैं। क्यों पागल बनाते? कहते हैं बहुत टफ है। बताओ कहाँ टफ है यार, इतना इजी कॉन्सेप्ट, इतना इजी कॉन्सेप्ट दे रहे हैं वो, और फ्री का नंबर आपको दे दे रहे हैं। आप पाओ तो पहले नंबर। अब चलो इसी बात पे इलस्ट्रेशन नंबर 8 देख लेते हैं। ठीक है, कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? कोई दिक्कत तो नहीं भैया? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और ज़्यादा अच्छा लगे दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, मेरा दिल गार्डन गार्डन हो जाएगा। ठीक है, चलो आओ देखो अब क्वेश्चन नंबर 8 देखिए। कहता है कि ए बी दो पार्टनर हैं, in the firm sharing profit. Page number मैं पहले बता दे रहा हूँ, आप अपनी किताब से देख लीजिए। पेज नंबर है 8.18, इलस्ट्रेशन नंबर 8। वाह देखा, सब कुछ 8 8 चल रहा है। ठीक है, कहता है ए बी दो पार्टनर हैं in the firm sharing profit and loss in the ratio of three is to two.
ए बी दो पार्टनर, रेशियो क्या थ्री इज टू टू, ऐसे लिख लिया करिए आप लोग। दे एडमिटेड शी, सी को इन्होंने एडमिट किया वन अपॉन सिक्स शेयर के लिए। फिर कहता है कि and guarantee that his profit, share of the profit not less than, not less than two crore fifty lakh rupees. Oh my God, मतलब इनका जो प्रॉफिट है वो कितना होगा, टू करोड़ फिफ्टी लाख रुपीज से कम नहीं होगा। ये गारंटी किसने दिया, पढ़िए ज़रा क्या लिखा है। कहता है guarantee of his share of profit not less than. अभी कुछ नहीं बोला है, सिर्फ ये बोला है कि guarantee no, guarantee profit not less than two crore fifty lakh. ये नहीं बोला है कि किसने दिया, अभी वो आगे देगा। फिर उसके बाद कहता है the profit of the firm for the year ended is, check करेंगे कितना है प्रॉफिट आपका, नाइन करोड़ है। कितना है भाई, नाइन करोड़। हम्म, ये आप यहाँ पे जी अमाउंट लिख दीजिएगा, जी मतलब गारंटी। देखो फर्म में प्रॉफिट कितना हुआ, नौ करोड़ रुपए का प्रॉफिट हुआ। अब आपसे क्वेश्चन कहता है, पहला केस कहता है guarantee given by firm, guarantee given by firm, ठीक है, तो इसका वर्किंग देख लेते हैं हम, ठीक है। फिर उसके बाद दूसरा केस क्या कहता है आपका कि guarantee given by A, guarantee given by A, और तीसरा क्या कहता है, guarantee given by B and A and B equally. देखो शब्द चेंज कर दिया कि नहीं कर दिया। तीसरा केस कहता है guarantee given by A and B equally. देखो रेशियो चेंज किया है, पहले वाले में अगर आप देखेंगे जो आपका पहला केस है इसमें रेशियो नहीं दिया है, तो जो पुराना रेशियो रहेगा उसी रेशियो में दे देंगे। सही है कि नहीं है भाई? सोचिए, कुछ हम गलत कह रहे हैं क्या? आप थोड़ा दिमाग लगाइए ना भाई। पहले वाले में क्या दे रखा है, पहले वाले में कह रहा है गारंटी गिवन बाय फर्म, तो अरे बचा कौन, ए और बी ही तो बचे। इसमें कहता है गारंटी गिवन बाय ए, ठीक है। इसमें क्या कहता है guarantee given by A and B, firm ही है, फर्म ही है, लेकिन रेशियो क्या हो गया है, इक्वल इक्वल हो गया है। इसमें रेशियो क्या रहेगा, जो इनका ओल्ड रेशियो रहेगा, जो इनका क्या रहेगा भाई, ओल्ड रेशियो रहेगा। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया, कॉन्सेप्ट समझ में आ गया कि नहीं आ गया? पक्का, कोई दिक्कत तो नहीं? चलो अब देखो, आओ बांटते हैं। सबसे पहले ए का, बी का, सी का। अभी देखो सिर्फ हम वर्किंग बना रहे हैं, ठीक है ना। वर्किंग बनाने के बाद फिर Account बनाएंगे। पहले वर्किंग समझ लो, Account तो आप स्वयं बना सकते हो। आओ तो बेटा नौ करोड़ है ना, नौ करोड़।
और रेशियो क्या था इन लोगों का, बताएंगे मुझे रेशियो क्या है इनका? देखो रेशियो है इनका थ्री इज टू टू, लेकिन भैया सी भी तो आ गया है, सी भी तो आ गया है। अब इसको करने के लिए अब आपको सबसे पहले न्यू पीएसआर निकालना पड़ेगा। क्या निकालना पड़ेगा भाई? न्यू पीएसआर। आइए स्टार दे के लिखिए, ज़रा स्टार दे के लिखिए। वैसे ये न्यू पीएसआर हम लोग आपके अगले यूनिट में पढ़ेंगे, जब हम आपको एडमिशन पढ़ाएंगे तो वहाँ पे हम न्यू पीएसआर सिखाएंगे। लेकिन अभी सबसे पहले भाई क्वेश्चन हमको सॉल्व करना है, तो इसके लिए हमें न्यू पीएसआर सीखना पड़ेगा। लिखिए ज़रा, how to calculate, how to calculate new PSR, new PSR, new PSR मतलब new profit sharing ratio, new PSR in case of admission, in case of admission. बेटा वो देखो ज़रा, पॉसिबल हो तो बंद करवाओ, ठीक है। जो सुनो सुनो, चलिए आइए देखते हैं अब। तो देखिए अब इसमें देखिए क्वेश्चन समझिए आप ध्यान से, क्वेश्चन समझिए। जैसे लिखिए case number one, case number one लिखिए, when no information, no no information information is given, no information is a given.
No information is a given. जैसे आपने ए बी दो पार्टनर हैं, इसी क्वेश्चन को उठा के लेके चल रहे हैं हम, ठीक है। इनका जो पीएसआर कितना है, थ्री इज टू टू है। सी को इन्होंने एडमिट किया कितने शेयर के लिए, वन सिक्स शेयर के लिए एडमिट किया। तो ये सी आपका क्या है, न्यू पार्टनर है, ठीक है। अब जब सी आया तो ऑटोमेटिक पार्टनरशिप डीड चेंज हो जाएगी कि नहीं चेंज हो जाएगी? पहले ए और बी में जो प्रॉफिट होता था वो थ्री टू में बढ़ता था, लेकिन अब सी आया है तो सी वन अपॉन सिक्स के लिए आया है, तो इसका मतलब इनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो चेंज होगा कि नहीं चेंज होगा? चेंज होगा। इसके आगे कोई भी क्वेश्चन नहीं दिया गया है, कोई भी पॉइंट नहीं दिया गया है। तो इस तरीके का अगर क्वेश्चन आता है और इस तरीके के क्वेश्चन में अगर आपको प्रॉफिट का न्यू पीएसआर निकालना पड़ा तो आप सबसे पहले क्या निकालेंगे? देखिए, आपको अपना पीएसआर चार स्टेप में निकालना पड़ेगा। कितने स्टेप में निकालना पड़ेगा बेटा? चार स्टेप में। सबसे पहला स्टेप, अज्यूम करिए टोटल प्रॉफिट एक रुपया है। अज्यूम करिए कि टोटल प्रॉफिट आपका कितना है, एक रुपया है, ठीक है। और फिर उसके बाद इस टोटल प्रॉफिट में से न्यू पार्टनर ने कितना लिया है, new partner profit, new partner profit, new partner profit आपने कहा कि सर वन अपॉन सिक्स है, तो ठीक है। तीसरा स्टेप जरा बताइए रिमेनिंग प्रॉफिट कितना है। सर रिमेनिंग प्रॉफिट, अरे एक रुपए में से अगर आपने वन अपॉन सिक्स नए वाले को दे दिया तो फिर बचा कितना, ये बताइए कितना एलसीएम आएगा। भाई एलसीएम यहाँ पे आया छः, यहाँ पे कितना आएगा छः माइनस एक मतलब पाँच बटा छः। देखिए रिमेनिंग प्रॉफिट आ गया कि नहीं आ गया? हाँ सॉरी, रिमेनिंग प्रॉफिट आ गया कि नहीं आ गया? फाइव अपॉन सिक्स। अब क्या करें सर, अब देखो ये जो रिमेनिंग प्रॉफिट है, ये जो आपका क्या है बाबू, रिमेनिंग प्रॉफिट है, इस रिमेनिंग प्रॉफिट को आपको डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा। रिमेनिंग प्रॉफिट लिखिए मेरे साथ, will be distributed, will be distributed between old partner in old ratio, in old ratio, ठीक है। चलिए जल्दी से आप बांटिए। तो रिमेनिंग पार्टनर कौन थे, ओल्ड पार्टनर कौन थे, ए और बी थे ना। अच्छा, पहले तो ये बताइए रिमेनिंग प्रॉफिट है कितना, जल्दी से बताइए मुझे रिमेनिंग प्रॉफिट कितना आया आपका सर, five upon six, five upon six मतलब फाइव अपॉन सिक्स में ए का भी हिस्सा है और बी का भी हिस्सा है। और किस रेशियो में बांटना है हमको, ओल्ड रेशियो में। तो ज़रा बताइए ओल्ड ए का ओल्ड रेशियो क्या है, थ्री अपॉन फाइव ही तो है, सही है कि नहीं है, थ्री अपॉन फाइव है कि नहीं है। बी का कितना है, टू अपॉन फाइव। तो बेटा जल्दी से यहाँ पे बताइए मुझे कितना आ गया भाई, पंद्रह बटे तीस, यहाँ पे कितना आ गया? पंद्रह बटे तीस। बताइए समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अब एक काम करिए, सी का भी रेशियो यहीं पे नीचे लिख लीजिए जल्दी से। सी कितने के लिए आया था? एक बटा छः के लिए। हाँ, अरे सॉरी, यहाँ पे पंद्रह की जगह मैंने दस लिखना है बेटा, ठीक है, यहाँ पे दस हो गया, ठीक है। अब देखिए सी कितने के लिए आया था बताइए ज़रा, एक बटा छः के लिए ना, पक्का ना। अब देखिए बेस आपको बराबर करना है, क्या बराबर करना है? बेस। तो बेस बराबर करने के लिए क्या करें, यहाँ तीस, यहाँ तीस, तो यहाँ भी तीस, जितने से गुणा ऊपर उतने से गुणा नीचे, यानी पाँच से गुणा ऊपर पाँच से गुणा नीचे, यानी पाँच बटा क्या हो गया, तीस हो गया। तो इनका न्यू पी एस आर कितना आ गया, पंद्रह दस पाँच। बताइए अब इसको अगर आपको काटना है तो अब आप काट सकते हैं, पाँच का पहाड़ा पढ़ लीजिए। और हाँ, तीनों कटने चाहिए, ये नहीं कि खाली एक कट रहा है, तीनों कटने चाहिए। तो न्यू पी एस आर कितना आ गया बेटा, तीन दो एक आ गया। बताइए समझ में आया कि नहीं आया? तीन दो एक समझ में आया कि नहीं आया, कैसे आया, समझ में आ गया बेटा, बहुत अच्छी बात है। अब आपके पास अगर डी के गोयल वाली किताब हो तो वहाँ से आप चाहो तो न्यू पी एस आर का पहला केस सॉल्व कर सकते हो। बाकी जब हम एडमिशन कराएंगे तो वहाँ पे हम इस तरीके से, इस तरीके के कई सारे क्वेश्चन करवाएंगे, उसके लिए आप निश्चिंत रहिए। चलिए फिर अब हम बात करते हैं आपके उसी क्वेश्चन पे जिस क्वेश्चन से ये कॉन्सेप्ट आपका निकल कर आया था। तो उसको सामने देखेंगे, हाँ ये रहा आपका क्वेश्चन, है ये रहा। तो अब न, आपका कितना है ये नौ करोड़ है। अब रेशियो आपने निकाल ही लिया है, रेशियो क्या था थ्री टू वन, यानी थ्री अपॉन सिक्स। बी का कितना आएगा भाई, जोड़ के जल्दी से बताइए, बी को भी ऐसे ही काटिए, कितना आएगा नौ करोड़ और यहाँ पे कितना आपका दो बटे छः, यहाँ पे नौ करोड़ और यहाँ पे कितना एक बटे छः। बेटा काटिए और जल्दी से मुझे आंसर बताइए, जल्दी से मुझे आंसर बताइए। पहले आप एक काम करिए, नौ करोड़ को छः से डिवाइड कर दीजिए, जो आएगा वो पहले तो सी का हो जाएगा, फिर दो से गुणा करेंगे बी का हो जाएगा, और तीन से गुणा करेंगे तो आपका ए का हो जाएगा। कैलकुलेटर का इस्तेमाल करिए भाई, मैं आपसे बार बार एक ही चीज़ कह रहा हूँ, एग्जाम में कैलकुलेटर अलाउ है तो उसका इस्तेमाल करिए ना। पहले वाले का कितना आएगा आपका, लीजिए। अब दूसरे वाले का जल्दी से बताएंगे कितना आएगा आपका, ठीक भैया, और इसका कितना आएगा आपका, चार करोड़ पचास लाख, सही है ना।
अच्छा देखो, तीसरे वाले का कितना आया, सी का कितना आया, एक करोड़ पचास लाख, सही है भैया, एक करोड़ कितना आया, पचास लाख। बी का कितना आया, तीस करोड़ आ गया, सॉरी तीन करोड़ आ गया। और बी का ए का कितना आया आपका, चार करोड़ पचास लाख। लेकिन हमने वादा कितने का किया था ये बताइए। सी को हमने देने का वादा कितना के किया था, दो करोड़ पचास लाख देने का हमने वादा किया था। तो इसका मतलब क्या हम अपने वादे पे खड़े रहे या वादे से अभी चूक गए हैं? अभी चूक गए हैं ना। तो कितना सर डिफिशियंसी कितनी आई ये बताइए। अब जल्दी से मुझे डिफिशियंसी देखिए, गारंटी अमाउंट बताइए पहले तो, guarantee amount minus actual amount, guarantee amount minus क्या आपका एक्चुअल अमाउंट, क्या निकल के आ जाएगा, डिफिशियंसी आ जाएगी, क्योंकि इसी डिफिशियंसी को आपको बांटना है, ठीक है। हम्म, अच्छा एक जीरो और, ठीक है। तो गारंटी अमाउंट कितना था हमारा, दो करोड़ पचास लाख था, सही है ना। और एक्चुअल अमाउंट कितना आ गया आपका, एक करोड़ पचास लाख। तो बेटा डिफिशियंसी कितनी आ गई, एक करोड़ की डिफिशियंसी आ गई ना, सात, सही है। अब इस एक करोड़ की डिफिशियंसी को कौन लेगा बताइए ज़रा मुझे। अब इस एक करोड़ की डिफिशियंसी को कौन पे करेगा? भाई सीधी सी बात है, कौन पे करेगा, ए और बी पे करेंगे। और किस रेशियो में, अपने पुराने रेशियो में। और पुराने रेशियो क्या है इनका, क्योंकि देखो यहाँ पे कुछ नहीं दिया है ना। जैसा कि अगर आप केस नंबर तीन देखेंगे तो यहाँ पे इक्वली इक्वली दे दिया था, लेकिन इसमें जब कुछ दिया नहीं है तो इसका मतलब इनका जो पुराना रेशियो है, और पुराना रेशियो क्या है आपका, जल्दी से बताइए, तीन बटे दो, सॉरी तीन बटे पाँच और दो बटे पाँच। बेटा जल्दी से अब आप मुझे बताइए कि ए का कितना आ रहा है और बी का कितना आ रहा है। मेरे ख्याल से साठ लाख इसका आ रहा है, है ना, साठ लाख इसका आएगा और चालीस लाख आपका इनका आएगा। तभी तो आपका भैया अगर मैंने इसको काटा, पाँच से अगर मैंने डिवाइड कर दिया तो आपका कितना आएगा, बीस लाख ही तो आएगा, और बीस गुणे तीन करूँगा साठ लाख आ जाएगा। सही है कि नहीं है भैया, बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया, जल्दी से बताओ मुझे, करके देखिए, शायद शायद मैंने गलत काट दिया हो, है? सही सही किया है ना, बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया, कोई दिक्कत इसमें, कोई समस्या? पक्का सॉल्व करो फिर, और क्या। आओ चलो जल्दी से देखो। तो अब ये पैसा यहाँ पे आप क्या करिए, पुट कर दीजिए, लीजिए यहाँ पे भी लीजिए, और यहाँ पे वो बैलेंस क्या कर दीजिए आप, घटा दीजिए, ठीक है बाबू। और यहाँ पे कितना, साठ। बताइए जर्नल एंट्री कर लेंगे कि नहीं कर लेंगे? अच्छा जर्नल एंट्री क्या है ज़रा बताओ मुझे। A capital account debit, B capital account debit to C capital. समझ में आ गया कि नहीं आ गया? पक्का? अच्छा इसमें चलो मैं एंट्री यहाँ पे कर दे रहा हूँ। A capital, A capital account debit, B capital account debit, और आपका यहाँ पे क्या, टू सी कैपिटल। बेटा यहाँ पे कितना, साठ लाख, यहाँ पे कितना आपका चालीस लाख, और यहाँ पे आपका कितना, एक करोड़, राइट। ठीक, ये हो गया हमारा केस नंबर वन। अच्छा केस नंबर टू तो और इजी है, क्योंकि इसमें तो पूरा का पूरा पैसा कौन दे रहा है, जल्दी से बताओ, ए दे रहा है ना। तो केस नंबर टू देखो, इसकी एंट्री क्या होगी, A capital account debit to C capital, sorry हाँ, A capital account debit to आपका क्या, टू सी कैपिटल, और कितने से, पूरा का पूरा कितना, हाँ कितना आपका, एक करोड़। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अच्छा सर एक बात बताओ, तीसरे केस में बताओ। अरे तीसरे केस में तो कोई दिक्कत नहीं है, इक्वल इक्वल बटेगा ना भाई, तो पचास लाख पचास लाख एंट्री करो सीधा। ए कैपिटल, देख रहे हो, एक वर्किंग आपने बनाई, एक वर्किंग बना के आपके तीनों के तीनों केस की एंट्री हो गई, और यहाँ पे टू आपका सी कैपिटल। बेटा कितना यहाँ पे पचास लाख, और यहाँ पे कितना आपका पचास लाख। अच्छा एक चीज़ और सुन लो, मेरी बात ध्यान से सुनो। आप लोग घर जाके आज एक काम करिएगा, क्या, सबसे पहले तो ये पता कर लीजिएगा करोड़ में कितने जीरो होते हैं, दस करोड़ में कितने होते हैं, ठीक है, और आगे की संख्या भी जीरो काउंट कर लीजिएगा। कारण क्या है, क्योंकि एग्ज़ाम में बेटा छोटे अमाउंट नहीं दे मिलने वाले हैं आपको, ऐसे पचास करोड़ सौ करोड़ ऐसे करके क्वेश्चन आएगा। और अगर एक जीरो अगर गलती से हमने इधर उधर कर दिया ना, ए राम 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 राम, सब भरभंड हो जाएगा भाई, सब गड़बड़ा जाएगा। आज होमवर्क यही है, क्या पता करो किसमें कितना जीरो आता है, और आगे चल के काम भी तो आएगा यार ना। You are not accountant, you are just a chartered accountant यार। अकाउंटेंट होते तो लाख दो लाख में खेलते, you are the chartered accountant. Crore से कम साला बात करेंगे नहीं, भले जेब में एक रुपया क्यों ना हो। We are the chartered accountant, ठीक है। तो behave like a chartered accountant, all right. चलिए फिर तो आ, इतनी बातें बेटा समझ में आ गई कि नहीं आ गई? तो आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। अब हम आपको मिलेंगे कल फिर से एक नए लेक्चर में, ठीक है। और क्वेश्चन अगर आप सॉल्व कर पाएँ तो सॉल्व करिएगा, नहीं तो हम सारा क्वेश्चन आपको सॉल्व कराएंगे, वन टू वन सॉल्व करवाएंगे। बस आप लोग अपना ऐसे प्यार सपोर्ट देते रहिए। और साथ ही साथ मैं आपसे एक ही चीज़ कहूँगा कि आपने अगर ऐप हमारा डाउनलोड नहीं किया तो उसको डाउनलोड कर लीजिए, लाइव सेशन वहीं पे आपको मिलेगा, ठीक है। बाकी आप सभी अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए, अपनी अपनी पढ़ाई बहुत अच्छे से करते रहिए। दिसंबर की प्रिपरेशन कैसी चल रही है, कोई सी भी अगर आपको हेल्प चाहिए Account में, लॉ में, तो आप हमें संपर्क कर सकते हैं, उसका कोई भी कॉस्ट आपसे नहीं लिया जाएगा। बाकी मिलेंगे, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय भोलेनाथ, पढ़ते रहिए।